समझौते से F.I.R. को ख़त्म करने के तीन तरीके होते हैं। पहला होता है section320 cr.p.c., जिसमें compoundable offences का जिक्र किया हुआ है, अपराधों का संबंध। इसमें टोटल मिलाकर 56 सेक्शंस हैं जो दो भागों में बटे हुए हैं। इसके अलावा 5 सेक्शंस और भी है जो दो स्टेटों से रिलेटेड हैं, जिसमें 498 भी है। आप कहेंगे कि 498 का क्या मतलब, वो तो हमको high court से क्रॉस करना पड़ता है। नहीं, वो भी compoundable offences है, लेकिन कैसे किस हालातों में है वो आपको जिक्र करूँगा। सेकंड जो ऑप्शन होता है वो है प्लीbargaining। प्लीbargaining में आप उन सेक्शंस को जिनमें 7 इयर्स तक की इम्प्रिजनमेंट हो सकती है और जो compoundable offences में यानी section320 cr.p.c. में उनका जिक्र नहीं किया हुआ, उनमें प्लीbargaining की एप्लीकेशन लगाते हैं section 265 B cr.p.c. में। अगर कोई ऑफेंस ऐसा है जो कि प्लीbargaining में भी कवर नहीं हो रहा हो तो हम इसके लिए 482 cr.p.c. यूज करते हैं क्वेश्चन के लिए। उसमें हम high court में जा कर के और समझौता करके और एप्लीकेशन लगाते हैं, जिससे कि हमारा केस ख़त्म हो जाता है। लेकिन high court ने भी कई अपने रूल बनाए हुए हैं। वे कहते हैं कि भी जैसे पॉक्सो एक्ट है या 376 या 354 है, उन सेक्शंस में हम क्वेश्चनिंग अगर कोई फैमिली मैटर है या आपस में कोई रिलेशनशिप है तो हम ख़त्म कर सकते हैं, वरना नहीं ख़त्म करेंगे। तो जैसे थ्री थ्री सेवेंटी सिक्स है तो उसमें अगर आपस में शादी कर ली है तो समझौता करके भी ख़त्म कर सकते हैं, वरना high court साफ मना कर देती है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे compoundable offences की, section320 cr.p.c. इसमें समझौता कैसे करते हैं, वे सेक्शंस कौन-कौन से हैं। अगर एक से ज़्यादा लोगों को चोट लगी हो, एक, एक व्यक्ति ने F.I.R. कराई हो तो बाकी लोगों का क्या होगा, वे कैसे समझौता करेंगे। किसी की डेथ हो जाए कंप्लेनेंट की तो ऐसी कंडीशन में समझौता कैसे करना चाहिए, कैसे होगा, और भी बहुत सारी बातें इससे जुड़ी हुई है। साथ में ये भी कि इन केसेस में अगर आप इक्विटल हो जाते हैं, समझौता कर लेते हैं, तो उसका आपकी जॉब पर क्या असर पड़ता है, कल को गवर्नमेंट जॉब मिलती है या नहीं मिलती है, अगर गवर्नमेंट जॉब चल रही है तो उसको, उसको उस चीज़ पर क्या असर पड़ेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Dheeraj Kumar, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। section320 cr.p.c. के वैसे तो 9 भाग है, लेकिन इसके अगर सेक्शंस की बात करें तो वे दो भागों में बटे हुए हैं। फर्स्ट पार्ट कहता है कि without permission of the court, second part कहता है कि with the permission of the court. मतलब कि जो सेक्शंस हैं, कुछ सेक्शन वे हैं जिनमें हमें कोर्ट की परमिशन की जरूरत नहीं, कुछ सेक्शन वे हैं जिनमें हमें कोर्ट की परमिशन की जरूरत है, बिना कोर्ट की परमिशन के हम उनमें समझौता नहीं कर सकते हैं। ये फर्स्ट पार्ट के सेक्शंस हैं जिनमें कि हमें कोर्ट की परमिशन की जरूरत नहीं होती है, हम उनके बिना परमिशन के भी समझौता कर सकते हैं। जैसे कि 298 है, 323, जैसे ये लड़ाई झगड़े का सेक्शन है, इसमें लड़ाई झगड़ा आपस में होता है। Double three four, double three five, three forty one, three forty two, three forty three, three forty four, three forty six, 352, 355, 358, 379, ये थेफ्ट चोरी के लिए होता है। अगर किसी घर में चोरी हुई है तो उसमें समझौता किया जा सकता है। जो प्रॉपर्टी का ओनर होता है, अगर प्रॉपर्टी किसी और दूसरे के मकान में भी रखी हुई है, सपोज कीजिए आपने अपने फ्रेंड के मकान में प्रॉपर्टी रखी है और वो वहाँ से चोरी हो जाती है, तो बेशक वो आपके फ्रेंड का मकान हो लेकिन उसमें समझौता आप ही करेंगे। अगर फ्रेंड ने भी F I R रजिस्टर कराई है तो वो भी साथ में इसमें अपनी सहमति देगा। 403, 407, 411। 411 लगता है अगर चोरी का सामान किसी के पास मिल जाता है या किसी ने बेईमानी से अपने पास सामान रखा हुआ है तो जिसका सामान होता है वो इसमें समझौता कर सकता है। 414, 417, 419, 421, 422, 423, 424, 426, 427 ये मिसचीफ के लिए होता है। अगर आप किसका कोई नुकसान कर देता है पैसों का या सामान का या किसी वस्तु को तोड़ देता है तब। 428, 429, 430, double four seven, double four eight, four five one, four eighty two, four eighty three, four eighty six, four ninety one, four ninety seven, four ninety eight, five hundred, five hundred, five hundred होता है किसी की इंसल्ट करना, बेइज्जती करना, मानहानि। 501, इसके अलावा 502, 504 किसी को गाली देना, 506 किसी को धमकी देना, 508। ये सब सेक्शंस वे सेक्शंस हैं जिनमें कि, अ, कोर्ट की परमिशन की जरूरत नहीं होती और हम आपस में समझौता कर सकते हैं, समझौता करके इनको ख़त्म कर सकते हैं। तो कोर्ट की बिल्कुल भी परमिशन की जरूरत नहीं है, आप सिंपल एप्लीकेशन लगाइए, कोर्ट को, अ, आपकी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करना ही होगा। ये 320 का सबसेक्शन 2 है, इसमें उन सेक्शंस का जिक्र किया हुआ है जिसमें कि हमें कोर्ट की परमिशन लेने की जरूरत होती है समझौता करने के लिए। हालांकि कोर्ट परमिशन देने में कभी प्रॉब्लम नहीं करती है, ना ही कभी मना करती है, ना ही कोई फाइन लगाती है, आराम से परमिशन मिल जाती है। तो आप देख रहे हैं 312, 325, double three seven, double three eight, three fifty seven, three eighty one, four zero six, four, एक, ये 406 आप क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, जैसे कि, अ, वाइफ का अगर सामान हस्बैंड अपने पास रख लेता है दहेज वाला तो उसमें भी ये लगता है, तो उसको compoundableoffences है। सिर्फ 498 हमारे यहाँ जिसके लिए high court जाते हैं, लेकिन उसके लिए भी बाद में आज कराएगा। 408, 418, 420, 420 सेक्शन में पहले तो, अ, एक पहले, अ, सिर्फ टू थाउजेंड, अ, टू थाउजेंड रुपीज़ की लिमिट दी हुई थी, लेकिन अब वो लिमिट ख़त्म कर दी है, तो अगर कितनी के भी 420 हो उसको हम कंपाउंड करा सकते हैं।
494 हस्बैंड और wife of the person so marrying और 500, 500 इसके दोबारा से इसके अंदर आए, लेकिन इसके अंदर आप ध्यान से देखें तो इस 500 में डिफेमेशन अगेंस्ट द प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट ऑफ गवर्नर, इनके बारे में जिक्र किया हुआ। जो पहले था विदाउट परमिशन ऑफ द कोर्ट, उसके अंदर सिंपल सभी व्यक्ति के लिए था, उनका जिक्र था। इसके अलावा यहाँ देखेंगे तो 509 भी इसके अंदर ऐड कर दिया गया, जिसमें किसी वाइफ, किसी वुमेन को अगर इंसल्ट करते हैं, तो उसकी बेइज्जती करते हैं, तो उसका जिक्र इसके अंदर आता है। इसके अलावा दो और प्रदेश हैं, जैसे कि आंध्र प्रदेश है और मध्य प्रदेश, इन्होंने स्पेशल अमेंडमेंट किए हुए हैं। तो आंध्र प्रदेश ने अमेंडमेंट करके ये 494 का इसमें ऐड किया हुआ है, marrying against during the life time of husband और वाइफ, अगर दोबारा कोई शादी कर लेता है तो उसको भी कंपाउंड कर सकते हैं। इसके अलावा 498 ए, अब 498 ए, अब जो ये सेक्शन है जो आपको बता रहा हूँ, जैसे कि आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश में ही अप्लीकेबल है, ऑल ओवर इंडिया नहीं है। तो नॉर्मली अगर 498 ए का केस हो जाता है दहेज का, तो उसमें हम लोगों को तो साधारणतः के ऊपर हाई कोर्ट ही जाना पड़ेगा उसकी, उसकी क्वेश्चन कराने के लिए। लेकिन अगर कोई व्यक्ति आंध्र प्रदेश में रहता है तो वो उसको वहीं क्वेस्ट करा, मतलब उसको वहीं कंपाउंड करा सकता है उसी कोर्ट के अंदर जिस कोर्ट में केस चला। लेकिन इसके अंदर कंडीशन जैसे कि आप इसके अंदर देख रहे हैं कि विद इन 3 मंथ्स की क्रुएल्टी होनी चाहिए, उसे ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए, तो ऐसे में कंपाउंड हो सकता है। तो ये फैसिलिटी सिर्फ उन्हीं के लिए है। वैसे तो खैर इसको ये 3 मंथ्स की भी कंडीशन हटा देनी चाहिए और ऑल ओवर इंडिया कर देना चाहिए। जैसे केस हो रहे हैं उसके लिए सिर्फ यही चीज़ बच जाती है, इसके लिए हाई कोर्ट जाना पड़ता है। सेकेंडली अगर हम देखें तो ये मध्य प्रदेश है, उनमें 3 सेक्शन ऐड किए हुए हैं, 147 और 148 ये दंगों से रिलेटेड है, और एक, अ, 294। इस प्रकार से इन सेक्शंस में भी समझौता किया जा सकता है और समझौता हो सकता है। दोस्तों सपोज करते हैं अगर किसी व्यक्ति ने आपके खिलाफ F I R कराई है, लेकिन अगर F I R कराने के बाद वे ऑफेंसेस सारे compoundable हैं जो section 320 cr.p.c. के अंदर जिनका जिक्र किया हुआ है, लेकिन वो व्यक्ति F I R करने के बाद जड़ या पागल हो जाता है या फिर उसकी डेथ हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में उसके जो लीगल हेयर्स हैं वे आपके साथ समझौता करके उस F I R को ख़त्म करवा सकते हैं। ऐसे में आप एक डीड भी तैयार करते हैं और साथ में एप्लीकेशन पर भी उन सबकी साइन होते हैं जो कि उसके लीगल हेयर्स होते हैं, और एप्लीकेशन आप कोर्ट में देते हैं, कोर्ट ख़त्म कर देती है। तो इस बात का जिक्र section 320 cr.p.c. के सब सेक्शन 4 में किया हुआ है। अब बात करते हैं कि अगर आपने केस के चलते समझौता नहीं किया और आपको उन ऑफेंसेस में सज़ा हो जाती है, उन सेक्शन में अगर आपको सज़ा हो जाए तो ऊपर आप अपील में चले जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी जब आप ऊपर अपील में जाते हैं तो कोर्ट की परमिशन से, मतलब जैसे कि मैंने आपको बताया कि कुछ सेक्शंस हैं with the permission of the court, कुछ है without permission of the court, तो जो without permission of the court है उसमें भी आपको कोर्ट की परमिशन लेनी होगी, उसी कोर्ट की। जैसे कि एमएमसी आप सेशन में चले जाते हैं तो सेशन की आपको परमिशन लेनी होगी, कोई भी सेक्शन हो उनमें से, चाहे वे without permission of the court हो, उनमें उनकी परमिशन आप कोर्ट की ले करके आप उस सेक्शन में एप्लीकेशन लगा करके आप समझौता कर सकते हैं। इसके अलावा इस सॉरी इस बात का जिक्र section 320 cr.p.c. के सब क्लोज 5 में किया हुआ है। सब क्लोज 6 है जो वो कहता है कि कोर्ट को रिव्यू की पावर भी, जैसे हाई कोर्ट और सेशन कोर्ट को अपने ऑर्डर को को रिव्यू करने की पावर भी होती है। तो अगर ऐसा कुछ ऑर्डर उन्होंने बीच केस के चलते दिया भी है तो आप अप्लीकेशन लगा करके और उस स्टेज पर भी, जैसे फाइनल स्टेज पर भी कोर्ट से रिक्वेस्ट करके और समझौता कर सकते हैं। जैसे कोर्ट ने कहा कि भी सज़ा होगी या सज़ा होगी या सज़ा कर दी गई है तो आप में रिव्यू की एप्लीकेशन लगा करके समझौता कर सकते हैं, तो ऐसा भी हो सकता है। इसके अलावा बात करें कि अगर ऐसे केसेस में आपको जैसे कोर्ट इक्विटल कर देती है, मतलब आपस में जैसे कि समझौता करते हैं तो बरी कर देती है, तो उस बरी का आपकी जॉब पर क्या इफेक्ट पड़ता है? क्या अगर आप गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं तो आपकी जॉब चली जाती है, या फिर आप अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं कर रहे हैं, अगर आपको कल को मिलनी है तो क्या मिल जाती है? देखिए सेक्शन इसके लिए सब क्लोज एट, थ्री ट्वेंटी का सब क्लोज एट वो क्लियर कहता है कि आपको इक्विटल ही माना जाएगा। मतलब ये नहीं है कि भी आपको कोर्ट ये कहती है कि भी आप इस सेक्शन के ज़रिए 320 के ज़रिए आपने समझौता किया है तो आप सज़ा आप तो कोई मुजरिम हो गए, बिल्कुल भी नहीं है। आपको जॉब भी मिलेगी, जॉब है तो वो रहेगी भी। लेकिन कई बार जैसे कि मैं लोगों के कमेंट्स भी पढ़ता हूँ, वे कहते हैं कि सर हमने समझौता किया है लेकिन जो पुलिस डिपार्टमेंट है या आर्मी है, नेवी है, इनमें हम अप्लाई करते हैं तो वे ऑब्जेक्शन कर देते हैं। देखिए उन्होंने अपने अगर कोई अलग से रूल बना लिए हैं, वे ऑब्जेक्शन करें, अलग बात है, लेकिन हमारा जो लॉ है उसका section 320 का सब सेक्शन 8 cr.p.c. वो क्लियर कहता है कि इसमें आपको इक्विटल ही माना जाएगा। तो ऐसे में आप लोग डायरेक्ट हाई कोर्ट में एप्लीकेशन लगाइए, अपनी रेट लगाइए और वहाँ अपनी बात को रखिए। इस तरह से आप उस चीज़ को ख़त्म करा सकते हैं। इसके अलावा इसमें अगर बात करें सेक्शन थी तो सब सेक्शन 7 भी है, वो कहता है कि अगर कोई आप प्रीवियस कन्विक्शन है, जैसे कि आपने कोई पहले सज़ा मिली हुई है, तो आप इस कंडीशन में समझौता नहीं कर सकते। और सेक्शन जो 9 है, सब सेक्शन 9 इसका, वो कहता है कि भाई इन्हीं ऑफेंसेस जो जिक्र किया हुआ है इन्हीं में समझौता होगा, इसके अलावा और किसी भी सेक्शन में समझौता नहीं हो सकता है। तो आशा करता हूँ आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नई चीज़ के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।